हेलो भाई हो एक ही हेर कैस वा आप सब लोगों को उमीद करता हूं सब बढ़ियां होंगे तो विजह मैरे सब ने अपने लेटी जो इंस्टाग्राम पर अप्लोड किया था वाला उसका टूलिल आपके सामने पेश है तो आपको मालूम होगा कि दो दंसे वीडियो ने गहा रही क्योंकि बहुत बीज़्ी चल लाूं टाइम नहीं मिल पा रहा था और इसी वज़ा से आज पोस कभी मतलब पोज खिचवाने वाला सीन नहीं हुआ क्योंकि टाइम बिलकुल नहीं मिल पाया तो ना होने से तो होना बैतर मैंने सुचा है कि मैरर वाला कॉंसेप्ट तो मुझे इंस्साग्राप पर भी मैसेज भी आ गया थे लड़कों के कि भाई ये वाला कॉंसेप्ट जो हमें चाहिए तो फिर पोज नहीं कीचवा है लेकिन मैं बताऊंगा कि कैसा आप स्टायल बनाऊगा इंशालला उमीदे कि आप मतलब सीख जाओगे समझा जाएगी कि कैसे आपने ये वाली आडेटिंग करनी है बहुत टायट जाएगे तो वीडियो आपको अच्छी रखते हो वीडियो को लाइक शेयर लाजमी करना चैनल पर अगर आप नहीं हो तो सबस्क्राइब करने के साथ साथ ही घंटा जो होता है उसको घंटे को दबा लेना और हाँ अगर आप इस््स्क्राइम चलाते हो तो इस्स्क्राइम का लिक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो चलता है वीडिव को तरह वीडियो में बेर पोस दिखाते तना उन दो पोस की आपको जरूरत पढ़ेगी फरस्ट पोस आपा आजाएगा य और आपने ब्लेक फुल टाइम ब्लेक केरिटिंग करने है ठीक है यह पोस भी आपके सामने बिल्कुल सिंपल है इसमें तो कोई हाट है इनी चीज ठीक है आप मॉबाइल से किछवा सकते हो दैन दूसरा पोस यह है ठीक है दूसरे पोस में आपने सिर्फ अपने चश्मे को मत बैगराउंड और जो पी एंजी मैं यूज़ करूंगा वीडियो के अंदर उसके लिंक आपको नीचे मिल जाएगी आपने डाउनूड कर लेने हैं सिंपल ठीक है बैगराउंड फुल एजडी के अंदर है मतलब देख लो बाई जो बोलता है कि यार बैगराउंड एजडी मे कि अदर ने कि आपको अधर ने खीक है तो अब यहांपर आपको पता की होगा कि पिकसार्ट में गालब यही चीज आती है कि यह पीछे जा रहे ही यह वाली फोटो इसके आगे से यहां पर जो जोड़ा करके बिल्कुल यहां पर चीशे का एंड हो रहा ना यहां पर इसको चोटा करना है और आपने बिल्कुल शीशे के एंड में मतलब इस तरफ इसको ले आना है ठीक है इस वाले पोस्ट को जैसे मेले आँ थोड़ा सा चोटा करें तो काफी यह बड़ा लग रहा है उसके बाद आप इसको यहाँ पर लगा दो ठीक है तो यह जब लग जाए लग जाने के बाद हम दूसरे वाला जो है हमारा पोस्ट कहांगा दूसरा वाला उसको हम लाएंगे तो यह लग चुका है उसके बाद हम दूसरे वाले पोस्ट को पीछे के तरफ ले जाएंगे तो मैंने आपको पहले बता है कि यह पीछे क्यों जा र करें मतलब आपने इतना बड़ाइं कि ये जो हे रहे हां वर से आपके अपर तक मतलब तक रिया है इस से बहुत फाइदा को आपकी फोटो कें विर मैं बताता हूं आपको आप्ल तो आपने पहले इस की उंगली को जो होगी ना मतलब आपने सिंबली कट कर देना होगा ठीक है गाइस यहां पे आपने कट कर देना होगा और कुछ नहीं करना होगा यहां से सिर्फ पहले आप इसका पार्ट कर दो कट कर देने के बाद आपने दूसरा काम करना हुगा वो मैं बताता हूँ आपको पहले कट कर दिया कट कर देने के बाद बिल्कुल एक असली लूख लगएगा ऐसे लगएगा कि मतलब ये असल में इस शीशे के अंदर खड़ावा है मेरर अंदर से इसकी फोटो आ रही है ठीक है कट कर देने के बाद आपने ये वाला सलग कर देना कौन सा ये पहला वाला इसकी ओपिसरी को आपने कम करना है दैन आपने जाना एरेजर में और रेजर में जाने के बाद आपने हार्ड निस को बढ़ा के जहां पे इसकी उंगली का पाट आ रहा है उसको आपने कर देना है एरेज ठीके एरेज जैसे यहां पे अंगूटे का पाट आ रहा है उसको आपने यूँ एरेज कर देना है यहां पे इस वाली उंगली का पाट आ रहा है इसको भी आपने एरेज कर देना है जहां जहां पर अंगली का पार्ट आ रहा है उसको आपने कर देना है जैसे यहां पर यह वाला इसकी अंगूठी का आ रहा है उसको भी आपने एरेज कर देना है ठीक है तो यह आपके सामदें दोनों फोटोज देखो कैसे अड़ करें जैसे बता है सिम्बल मतलब सबसे बड़ी मेंचीज box यही है आपके अधर फोटो के अंड़ तो आपको जो मैंने बता है यह चीज आपने लाज vaidоду के अधा है मतलब जो बता है यह इसी तरीके से एड़ करनी है दोनों फोटोज और उसके बाद हम कर देते हैं डन कर देने के बाद टेक्स की पिन जी है वो एड़ कर लेते हैं कुलोईन वाले जैसे एरिया सेलेक्ट करते हैं हम आपको मालूम ही होगा एरिया सेलेक्ट करके मतलब उपर से उंगली को ला सकते हो और यह ब्लैक वाला एरिया मतलब उपर से यहां से यह कर सकते हो अगर आपकी उंगली से यहां से कुछ रह गया हो बीच से तो अब आगे चलता है एक टेक्सी पेंजी दूता हम वह एड़ करनी है आपने यह आगए यह टेक्सी पेंजी आप आप बोलोगो यह किया काम है तो बिलिंड में सीधा जाने के बाद आप इसको पहले तो स्क्रीन पे लियाओ उसके बाद आप रेजर में चले जाओ उसके ब बहुत बढ़ी है लगा था मैंने ट्राइ किया था देखा तो बहुत अच्छा तो अगर आप आप आपने बलेक शेट पहने होगी ठीक है आपकी वीजे मेर की तो फोटो है नहीं अगर आपकी बलेक शेट होगी तो आपकी शेट पर यह टेक्स इतना जचेगा मैं बता नह अचेटेगा तो आप डं करोगे और आपने जैसे यहां पर रहे सिंपल ही वैसे एरेजर में देखो यह जगा रह गई तो यहां से आप इसको दुबारा लेआओ और डं करोगे आप इसको जैसे है वैसे ही रहने देना और ज्यादा इसके साथ कुछ भी निकरना पिर आपन तो यह हो ग słuगी हिए तो आप कर दो कर डं करतें के बार रहा ही फोट कर लिए तो गाइस दुबारे यह वाली फोटो आ जांतर यह इए वह जाना बार सब कुछ काट देंगे इस दफ़ा नाउ लाइफ वाले को सिर्फ हमने टेक्स को रहने देना बाकि सब चीज हमने काट देनी है असल में विजे मेर की फोटो पे जब ब्लैक शैट है इतनी जच रही है अब करे ट्राय देखना और मज़न आया तो बहले है लगाने के लाख तो आप शिको कम कर दो देना रहा की उस्के बाद झitt전에 कर दे लेंगा मैंनों तो Whatsdarिश सब्कराइब कर देना है था Gevert Zurich Maury को और जाद कर देना है तकर और 30,30 तक छीज नहीं है बलके 20% तक भी मैं बोलता हूँ आपको अगर आपको हिसाब लग रहा हूँ तो आप 20% तक भी इसको कम कर सकते हो जैसे मैंने कर दिया वैसे यहां पर हमने भी कर दिया सब कुछ लगा दिया हम सिंपल यहां से इतना कर देने के बाद अब कर देंगे दन करने के बाद इतना ही काम करना था हमने पिक्सार में ड्राव टूल के पिको कर लेते हैं सब और फोड़ो को बढ़ी है लोग देने के लिए खोल लेते हैं लाइट रूम एप्लिकेशन में गया पर आप यहां पर कॉंट्रास को आपने फोर माइनस पर करना होगा हाइलेट इसकी को बढ़ अपने कर देने के बाद यहां पर आपको वह कर दो कहिए यहां पर आप प्र बाइडनिस के लिए तकरीबन 23% उसके बाद हीओ को इसकी बढ़ा दो कि आप 6% ठीक है और उसके बाद आपने फैदर रॉल उप्शन को बढ़ाने इस वाले उप्शन को आपने थोड़ा सा बढ़ाने ठीक है और उसके बाद आपने के लिए को बढ़ाने अपने हिसाब से तो आपकी फोटो पर जितनी जच रही हो मैं तो यहां पर कर रहा हूं 30% तक ठीक है उसके बाद हम उसके बाद हम आएंगे फिर सुरज भाईया में और यहां पे लग्स को थोड़ा सा कम करेंगे ठीक है और से हम हाईले इसके फोटो बना सेक्टे यो मतलब सबसे मैं जीज़ पोस की थी आप पोस अच्छे तरिके से क्लिक कर वाओंगे तो आपको फोटो अडिट करने में क वो ही मसला नहीं होगा तो यार फोडो मतलब पोजी अच्छे तरीके से खिचवाना आप और अगर आपको वीडियो च्छे लगते तो लाइक करना शेयर करना मिलता अगली वीडियो में तब तक अपना खयार लगना अल्ला हाफिद